Hello everyone, welcome back to my channel और मेरे चैनल का नाम है वर्षा ब्यूटी के एर I hope कि आप सब अच्छे होंगे तो friends, आज मैं आप लोग साथ शेयर करने जा रही हूँ यह makeup look और यह मैंने makeup look किया है कुछ highlighters की help से और कुछ other makeup products की help से I hope कि आपको पसंद आएगा और please वीडियो को अट तक जरूर देखेगा तो चली देख लेते हैं यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा रही हूँ Maybelline Fit Me foundation में थोड़ा सा shimmer powder mix करकर लगा रही हूँ ताकि मेरा face चोई है highlight लगे यानि कि अच्छा सा एक glow आजाए मेरे face पर और मेरे पास क्योंकि कोई illuminator तो नहीं था किसी भी तरह का मैंने इसलिए foundation में ही shimmer powder को mix करकर अपने face पर लगा लिया है ताकि मेरे face पर एक अच्छा सा glow आजाए और यह golden color का मैंने लिया है था shimmer powder और यहाँ पर मैं अपने eyebrows को fill कर लूँगी और अब मैं एक flat brush पर यह make up fixer spray करकर और यह जो आप देख रहे है pink color का shimmer powder है इसे अपनी eyelid पर लगाऊंगी इस flat brush की help से ताकि इसका shade अच्छे से उभर कर आए यह देखे इसलिए मैंने इस पर make up fixer spray किया था तो इस shimmer powder को आप highlighter की तरह भी लगा सकते हैं और eyeshadow की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं तो काफी अच्छे shimmer powders हैं और यहाँ पर मैं यह dark pink color का shimmer shade ले रही हूँ अपनी crease line पर apply करूँगी मैं इसे ताकि मेरा जो shade है अच्छे से नजर आए आपको कि मैंने कौन सा shimmer powder लगाया है as a eyeshadow नेक्स में यहाँ पर highlighter लगा रही हूँ अपनी eyes के inner corner में अच्छे से मैंने भरकर highlighter लगाया है नेक्स में यह highlighter से silver color का shade लेकर अपनी पूरी eyelid पर लगा रही हूँ और सभी makeup products की link आपको मैं नीचे description box में as usual दे दूँगी नेक्स में यहाँ पर लगा रही हूँ makeup eyeliner और मैं यहाँ पर eyeliner को बहुत मोटा नहीं लगाऊंगी और नहीं मैं यहाँ पर winged eyeliner लगा रही हूँ मैं सिर्फ एक पतली से line draw कर रही हूँ eyeliner से जिससे मेरी जो eyes हैं सिर्फ sharp दिगे तकि मेरी eyes को एक अच्छी सी shape मिल जाए बस तो आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल पतला सा eyeliner लगाया है बहुत मोटा eyeliner नहीं लगाया है नेक्स में यहाँ पर ले रही हूँ faces canada का kajal और इसका भी मैं काajal का 1-2 coat ही लगाऊंगी ज्यादा dark काajal मैं नहीं लगा रही हूँ next में यहाँ पर लगा रही हूँ मैक का mascara आप चाहें तो यहाँ पर false lashes भी wear कर सकते हैं बट मैं mascara कही 2-3 coat apply कर रही हूँ और जो eyeshadow मैंने अपनी eyelid पर लगाया था सबसे पहले वो ही shimmer powder से मैं blush लगा लूँगी ऐसा blush की तरह मैं लगा रही हूँ इसे क्योंकि मेरे पास और shade में तो highlighter नहीं है इसलिए मैं इसी shimmer powder को blush की तरह लगा रही हूँ और मैं अब इसी dark color की shade से थोड़ा सा अपने face को contour कर लूँगी क्योंकि ऐसे जो face है वो अच्छा नहीं लगता है तोड़ा सा shape आ जाती है face की तो बहुत अच्छा लगता है तो मैं अपने face को contour कर लूँगी next मैं अब लगा रही हूँ highlighter और मैं इस fan brush की help से highlighter लगा रही थी बट इसे इतना अच्छे तरीके से नहीं लग पाया क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा आपर highlighter लगाऊंगी तो मैंने सोचा आज मैं भी highlighter में नहा कर देख लेती हूँ बर-बर कर लगा कर देख लेती हूँ तो आप मुझे comment में जरूर बताएगा कि आपको मेरा ये challenge कैसा लगा और वीडियो को please guys like जरूर कर दीजेगा तो यहाँ पर मैंने पूरे face पर highlighter अच्छे से लगा लिया है next मैं यहाँ पर लगा रही हूँ lip liner और ये ADS का lip liner है और ये challenge करके मुझे बहुत अच्छा लगा next मैं यहाँ पर लगा रही हूँ ये fushia pink lipstick ये ADS की liquid lipstick है और इसका review मैंने अपने चैनल पे शेर किया हूँ है आप आई button पे click करके उस वीडियो पे जा सकते हैं तो इसका review भी आप ज़रूर एक बार देख लीजेगा बहुत अच्छी lipstick है long lasting है waterproof है अब मैं लगा रही हूँ makeup fixer so मैंने यहाँ पर अपने earrings भी पहन ली है और guys ये है मेरा final look I really hope कि आपको मेरा ये makeup look पसंद आया हूँ और पसंद आया है तो please मेरी इस वीडियो को like कर दीजे मेरी चैनल को subscribe कर लीजे साथ मैं जो bell बटन ऐसे प्रेस कर दीजेगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका notification आपको सबसे पहले मिले और guys ये बिल्कुल free है और आप मुझे follow कर सकते हैं facebook और instagram पे मैं मिलती हूँ और भी amazing सी वीडियो के साथ अब तक के लिए bye bye